हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आज मैं शेयर करने वाली हूँ बहुत ही यूनिक और डिफरेंट नाश्ते की recipe जिसको हम किचन के बेसिक सामग्री से बनाकर तैयार करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो नाश्ता है खाने में काफ़ी टेस्टी होता है और बच्चों को तो ये बहुत ही पसंद आती है। तो आप इसको सुबह, शाम या दोपहर को किसी भी टाइम बना सकते हैं। Breakfast, लंच, डिनर में आप देख सकते हैं कितना जालीदार और सॉफ्ट बन के तैयार है। तो फ्रेंड्स, तो मैं इसको शेयर करने वाली हूँ एक चटपटी तीखी चटनी के साथ। तो इस तो फ्रेंड्स, इस नाश्ते को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है सूजी। तो यहाँ पे मैंने ली है सूजी डेढ़ कप। यहाँ पे बारीक या मोटी वाली कोई भी सूजी का आप यूज़ कर सकते हैं। फिर हम इसमें डाल देते हैं छाछ। छाछ इसको डाल देंगे और हम यहाँ पे सूजी के साथ अच्छे से मिक्स कर देते हैं। आप चाहे तो दही का भी यूज़ कर सकते हैं। छाछ मैंने एक कप ली है। छाछ को डालेंगे, अच्छे से मिक्स करेंगे। फिर हम सूजी को ढक कर रख देंगे 10 से 15 मिनट तक। फिर दूसरे ही साइड हमें लेना है एक कप पोहा। पोहा मोटा या पतला कोई भी ले सकते हैं आप। फिर हम यहाँ पे पोहा पे डाल देते हैं पानी। इसमें बहुत सारा गंदा होता है तो हमें ये पोहा को अच्छे से वॉश कर लेना है दो से तीन बार। फिर हम इसको अच्छे से मसलते हुए वॉश कर लेंगे और जो ये गंदा पानी निकला है इसको निकाल देते हैं और और दो बार धो लेंगे। फिर इसको हम कवर करके रख देते हैं दस मिनट तक। फिर दूसरी साइड मैंने यहाँ पे पानी को उबलने के लिए रख दी थी। एक टमाटर को इस तरह से काट कर डाल देंगे पीछे तरफ से। फिर एक अदरक का टुकड़ा, तीन हरी मिर्च को डाल दी है मैंने। आप चाहे तो लाल मिर्च का भी यूज कर सकते हैं। फिर तीन से चार लहसुन की कलियाँ डाल देंगे और इनको हम पकने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ पे टमाटर को अच्छे से कुक करना है। तो यहाँ पे हम इसको करीबन पाँच मिनट तक कुक करने के बाद ये अच्छे से पक जाता है तो हम इनको निकाल देते हैं। सारे को निकाल देते हैं यहाँ से पानी से बाहर और ठंडा होने के लिए रख देंगे। टमाटर जैसे थोड़ा सा ठंडा हो जाए इसका जो छिलका है इसको निकाल देते हैं। और हम यहाँ पे देख सकते हैं टमाटर का छिलका बहुत ही आसानी से निकल गया है। और टमाटर को थोड़ा सा मैश कर देते हैं चम्मच से इस तरह से या चाकू से। फिर हम इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं एक मिक्सी जार में। तो हमें इन सारी चीज़ों को एक साथ ही डाल देना है। उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं ये धनिया। ये जो धनिया है ये इसको मान धनिया बोलते हैं। ये आसाम का बहुत ही फेमस धनिया है। खाने में काफ़ी टेस्टी होता है। अगर आपके पास ना हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। फिर स्वाद के हिसाब से नमक और आ, एक चौथाई चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च डाल दिए मैंने अच्छे कलर के लिए और इसको मैंने पीस ली थी। तो अब हम इसको ट्रांसफ़र कर देते हैं एक कटोरा में। तो आप देख सकते हैं ये जो चटनी है बनके तैयार है। खाने में काफ़ी टेस्टी होती है और इन दोनों का कॉम्बिनेशन काफ़ी अच्छा होता है।
तो सूजी को भी रखे यहाँ पे 10 मिनट हो गए हैं, हम सूजी को चेक करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सूजी जो है कितना फूल गया है और ये काफ़ी गाढ़ा हो गया है। तो सूजी को हम ट्रांसफ़र कर देते हैं एक मिक्सी के जार में। तो मिक्सी का जार छोटा है तो मैं थोड़ा थोड़ा करके ही पीस लूँगी दो बार में। फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे एक चौथाई कप जितना और इसको हम पीस लेते हैं। तो इसको पीसने के बाद हम ट्रांसफ़र कर देते हैं एक मिक्सिंग बॉल में और जो दूसरी वाली है सेकेंड बार सेम तरीके से पीस लेंगे थोड़ा सा पानी डालकर। फिर इस पोहा को ले लेंगे और पोहा को भी हम मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देंगे। पोहा भी बहुत ही अच्छे तरीके से फूल कर तैयार हो चुका है। तो अब हम पोहा को यहाँ पे ट्रांसफ़र कर देते हैं मिक्सी के जार में। जितना आएगा उतना ही ट्रांसफ़र करेंगे और जो नहीं आता है सेकेंड बार पीस लूँगी मैं। फिर पोहा को भी मैंने थोड़ा सा पानी डालकर पीस लिए एक चौथाई कप जितना। तो यहाँ पे जो बैटर है हमारा सूजी का, इसी के साथ हम पोहा को भी मिक्स कर देते हैं और एक चम्मच ले लेते हैं बड़ा वाला और अच्छे से इन दोनों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। अगर गाढ़ा यहाँ पे हो तो थोड़ा सा पानी का यूज़ कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे डाल देते हैं स्वाद के हिसाब से नमक और नमक को डालकर हम इस बैटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम बैटर को 10 मिनट रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो बैटर जो है अच्छे से रेस्ट कर चुका है। तो इस ये जो बैटर है बिल्कुल परफेक्ट हो चुका है। तो हमें यहाँ पे बैटर को दो मिनट तक अच्छे से इस तरीके से मिक्स कर लेना है। उसके बाद दो मिनट हम जैसे ही बैटर को मिक्स करेंगे, हम इसमें डाल देते हैं इनो फ्रूट सॉल्ट। आप चाहे तो बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ के, यहाँ पे एक पैकेट डाली है और इनो को डालने के बाद हम यहाँ पे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। उसके बाद ये जो बैटर है काफ़ी फ्लफ़ी हो जाता है। तो आप देख सकते हैं बैटर जो है काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है। अब हम आगे की प्रोसेस करते हैं, बैटर को रख देते हैं साइड में। एक तवे को मैंने गर्म होने के लिए रख दी है। तवा को मैंने हाई फ्लेम में गैस को करके रख दी है गर्म होने के लिए। तवा जैसे गर्म होता है, एक बड़ा चम्मच उठाएँगे और तवा के सेंटर में डाल देंगे। इसको हमें फैलाना नहीं है, इसी तरीके से छोड़ देना है। फिर साइड से हम थोड़ा सा तेल लेंगे और डाल देंगे। उसके बाद हम ऊपर से इसको कवर कर देंगे। तो कवर करके हमें हाई टू मीडियम फ्लेम में एक मिनट के लिए पकाना है। जैसे हम एक मिनट के बाद ये जो कवर है इसको हटाएँगे तो आप देख सकते हैं नाश्ता जो है काफ़ी जालीदार बनके तैयार हो चुका है। अब हम इसको निकाल देते हैं। तो वो जो भी बैटर है उनको हम सेम तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। तो दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है मेरी आपसे, आप अगर वीडियो पे नए हो, अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा, इससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगी। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि आपकी फ्रेंड्स फैमिली तक मेरी recipe पहुंच सके और मुझे थोड़ा सा सपोर्ट मिल सके। तो नाश्ता हमारा बनके तैयार है। सारे डोसा मैंने बना ली है। खाने में काफ़ी टेस्टी, काफ़ी स्वादिष्ट, काफ़ी हेल्दी है।
आप एक बार ज़रूर बनाइएगा। वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद।